हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और आज मैं यहाँ पे प्रज्ञा का Birthday celebrate कर रही हूँ। वैसे तो इनका Birthday ट्वेंटी जून को है, बट आज पापा इनके चले जाएँगे ड्यूटी, तो इसलिए हमने एडवांस में ही Birthday celebrate कर दिया है, क्योंकि अभी कोरोना संक्रमण का समय चल रहा है, तो अभी इधर एरिया सेंसिटिव ही है, कहीं ज़्यादा हम लोग बाहर नहीं अभी जा पाते हैं। वैसे तो बाज़ार वगैरह खुल ही रही है हल्का फुल्का, बट हम ज़्यादा बाहर नहीं जा पाऊँगी। ये थे तो मैं जाती थी, बट अकेले अभी मैं नहीं जा पाऊँगी, इसलिए हमने रहने पे ही सेलिब्रेट कर लिया कि कौन जाएगा, कोई सामान लाएगा इधर, तो इस वजह से तो हमने ऐसे ही सेलिब्रेट किया है। केक मंगाई थी और आप लोग देख ही रहे हैं कि हमने सिंपल साधारण तरीके से ही सेलिब्रेट किया है। तो यहाँ पे प्रज्ञा केक काट रही हैं और ये मैं दोपहर के टाइम में ही सेलिब्रेट कर रही हूँ। साढ़े ग्यारह बारह बज रहे होंगे, क्योंकि शाम को इनको जाना है सात बजे तक, तो फिर टाइम नहीं मिलेगा, सात बजे तक चले जाएँगे, तो इसलिए हमने पहले ही सेलिब्रेट कर दिया। तो यहाँ पे प्रज्ञा केक काट चुकी हैं और मैं खिला रही हूँ सबको, तीनों लोगों को और उनके पापा को। और ऐसे ही रहा प्रज्ञा का Birthday सेलिब्रेशन, क्योंकि एक तरफ खुशी थी तो एक तरफ हम लोगों को दुख भी था कि चले जाएंगे, क्योंकि कोरोना संक्रमण की वजह से लॉकडाउन हो गया था, तो इधर तीन महीने रह गए हम लोगों के पास। पहली बार ऐसे लाइफ में हुआ कि तीन महीने हम लोगों के पास रह गए, तो ये भी बहुत बड़ा इमोशनल का कारण हो गया, क्योंकि आदत सी हो गई साथ में रहने की। तो ये लगता था कि अब साथ में ही रहना ठीक है, बट वो तो ड्यूटी है तो जाना ही पड़ेगा, तो एक ये भी था। तो कोई इतना बहुत ज़्यादा हम लोग उत्साहित भी नहीं थे, जैसे था सब ठीक ठाक ही सेलिब्रेट कर लिए, जो हो गया सब अच्छा ही है। और इधर मैं अब Birthday celebrate करने के बाद किचन में आ गई हूँ, लंच बना रही हूँ। लंच में मैं इधर सोयाबीन आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ और पूड़ी बनाऊँगी। और हमने दही जमा के रखी थी, रात में ही हम दही जमा ली थी कि सुबह Birthday celebrate करना है, तो इसलिए हमने कुछ तैयारियाँ रात में ही कर ली थी, क्योंकि पूरा दिन में टाइम नहीं मिलता है, बहुत सारे काम हो जाते हैं, इसमें वीडियो भी बनानी होती है। और इधर हमने सोयाबीन फ्राई कर लिया। अब मैं आलू को भी हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी और मेरा आलू उसी के साथ साथ पक भी जाएगा। तब मैं प्याज चाहे जो भी फ्राई करना होगा मैं करूँगी। तो यहाँ पे मैं आलू फ्राई कर रही हूँ।
तो ऐसे ही फ्रेंड्स हमने सिंपल साधारण तरीके से ही अपनी बेटी का जन्मदिन celebrate किया। बहुत ज़्यादा हमने कुछ नहीं नहीं कर पाई थी, क्योंकि एक तो अभी उतना कुछ मिल भी नहीं रहा है और बाहरी चीज़ें तो कुछ लाना भी नहीं तो ये तो इधर ही अंदर एक ग्रोसरी की दुकान है तो उधर ही पेटीज वगैरह की है तो केक वगैरह भी बनाता है तो वहीं से बनवाए थे। तो ऐसे ही किया था हमने और मैं सो आप लोगों से शेयर भी की क्योंकि आप लोग हमारी फैमिली की तरह हैं तो क्या मुझे छुपाना है। तो जैसे भी था तो मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों से। और इधर हमने आलू सोयाबीन भी फ्राई कर ली तो उसमें मैं जीरा, दालचीनी और एक बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता हमने डाल दिया तड़के में। और इसमें मैं काट के रखी हूँ बारीक प्याज, उसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लूँगी। वैसे तो हमने सोयाबीन की एक दिन चटपटी सब्ज़ी बनाई थी तो रेसिपी हम लोग, आप लोगों से अपने ब्लॉग में शेयर की थी। आज मैं कोई रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ, बट मैं अपना लंच दिखा रही हूँ। यही मेरा लंच है आज का। हमने यहाँ पे और कुछ दाल चावल वगैरह नहीं बनाया, पूड़ी सब्ज़ी और दही थी और सलाद मैं काट के रखी हूँ। तो यही था मेरा आज का लंच। हम, हमें लगा कि आज बर्थडे है तो चलो यही बनाती हूँ दाल चावल तो वैसे रोज़ बनाते ही हैं, वैसे शाम को बनाना ही पड़ेगा क्योंकि इनको जाना भी है। तो मैं पाँच, साढ़े पाँच के तकरीबन जाने के लिए भी मैं बना दूँगी कि खा के जाएँगे। ऐसे बिना खाए आप लोगों को पता ही है कि आजकल तो कहीं बाहर का कुछ खाने लायक है नहीं तो घर से ही खा के जाएँगे। तो यहाँ पे मैं प्याज फ्राई कर रही हूँ गोल्डन ब्राउन होने तक। और जब फ्राई, हमारी प्याज अभी फ्राई हो चुकी है तो इसमें मैं एक चम्मच के तकरीबन डाली हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, जो कि तीखा नहीं होता है और कलर बहुत अच्छा देता है। और इसमें मैं डाली हूँ लहसुन अदरक का और थोड़ी सी मैं उसमें प्याज भी पीस रखी थी, उसका पेस्ट ग्रेवी थोड़ा सा और गाढ़ा करने के लिए, क्योंकि सोयाबीन की सब्ज़ी में ग्रेवी थोड़ा गाढ़ी ग्रेवी होती है तभी और टेस्टी लगता है। तो ऐसे ही मैं चलाते हुए इसको और अच्छी तरह से भूनूँगी। और यहाँ पे हम तीन चार टमाटर भी ले रखी हूँ, उसका भी मैं प्यूरी तैयार करूँगी, क्योंकि टमाटर की प्यूरी डालने से सब्ज़ी थोड़ा और थिक हो जाती है और बहुत स्वादिष्ट बनती है। और हमने इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर भी डाल दिया।
तो जब तक हमारा ये मसाला भुनेगा और हमने यहाँ पे गैस के फ्लेम को धीमा ही रखा है, मीडियम फ्लेम पे तो हम टमाटो प्यूरी भी पीस के लेकर आ गई हूँ यहाँ पे और उसको भी मैं डाल दी और उसके साथ ही मैं थोड़ी देर के लिए पकाऊँगी चार पाँच मिनट के लिए कि हमारा टमाटो प्यूरी अच्छे से पक जाएगा तो मैं इसमें डालूँगी आलू और सोयाबीन। तो ऐसे ही मैं अपनी सब्ज़ी तैयार कर लूँगी और एक साइड में अपनी पूड़ियाँ भी बना लूँगी इसी के साथ। तो यही थे, यही था मेरा Birthday सेलिब्रेशन। मन तो बहुत कुछ था गैस पर आप लोगों को पता ही है कि एक तो अभी है ही माहौल कुछ ऐसा सेंसिटिव माहौल है और ऊपर से इसमें इनको बाय ऑर्डर जाना भी है। तो ट्रेन वगैरह तो चल नहीं रही है तो अपनी ही गाड़ी बुक किए हैं तो दिल्ली तक ले जाएगी। इन्होंने कार बुक की है यहाँ से तो यहाँ वो दिल्ली तक ले जाएगा और सुबह फ़्लाइट है दिल्ली से छः बजे तो उससे जाएँगे डिब्रूगढ़। तो ऐसा ही है मेरा आज का रूटीन। ऐसे ही हमने आज के दिन को अपने अच्छा भी था, जैसा भी था मिला जुला था, क्योंकि एक तरफ़ बर्थडे का खुशी था तो एक तरफ़ जाने का भी थोड़ा इमोशन था, क्योंकि बच, बच्चे हैं उसमें प्रत्युष काफ़ी इमोशनल हो जाते हैं तो यही होता है। और यहाँ पे मैं सब्ज़ी बना रही हूँ जल्दी जल्दी, क्योंकि थोड़ा लेट भी हो गया है डेढ़ बजने से ऊपर हो गया है, एक तीस से ऊपर ही हो गया है। और मैं ऊपर से थोड़ा मसाला डाल दूँगी। ये मैं रोस्ट रोस्ट करके और थोड़ा दरदरा पीस के ही रख लेती हूँ, सब्ज़ी में ऊपर से डालती हूँ। तो ये कैसे बनाना है एक दिन मैं शेयर कर दूँगी आप लोगों को। तो ये मसाले डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी का। तो मैं ज़रूर शेयर कर दूँगी कि कैसे बनाना है, बट अभी मैं नहीं बता पाऊँगी। और मैं इसमें जितना हमको ग्रेवी चाहिए, क्योंकि हमारा मसाला अच्छे से ऑलरेडी भुन चुका है तो जितना ग्रेवी चाहिए मैं उसी के हिसाब से इसमें पानी डाल रही हूँ, जितना ग्रेवी की ज़रूरत है। और मैं इसको ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे पकने दूँगी थोड़ी देर के लिए। वैसे तो आलू ऑलरेडी पक ही चुका है अच्छी तरह से तो मैं पानी डाल के ढक दूँगी और इधर पूड़ी बना लूँगी। तो ऐसे ही पकाना है। तो मैं ढकूँगी थोड़ी देर के लिए इसको। तो यही था, क्योंकि जब से कोरोना संक्रमण चल रहा है तो जैसा लग रहा है कि पूरी दुनिया एक जगह स्थिर हो गई है। कुछ समझ में नहीं आता कोई क्या करे ना करे, हर जगह सेंसिटिव ही दिखता है, बट हो ना हो, यहाँ तो फिर भी कम है, फिर भी मैं थोड़ा हमें डर रहता है तो मैं नहीं जाती हूँ, जब बहुत ज़रूरी हो तो ही जाती हूँ।
और टाइम भी नहीं मिलता। ये थे तो सारा सामान ला के रख देते थे, अभी तो पूरी ज़िम्मेदारी मेरी ही हो गई, मुझे ही हर जगह जाना पड़ेगा। तो इधर बच्चों को देखना, घर का काम देखना और बाहर भी जाना, आप लोगों को पता ही है तो कितना वो हो जाता है। तो वही है, उसी हिसाब से अपना देखना पड़ेगा। तो यही था मेरा आज का ये ब्लॉग में जो आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। और इधर मैं पूड़ियाँ बना रही हूँ, ऐसे ही मैं पूड़ियाँ बना लूँगी, छोटी छोटी पूड़ियाँ ही बनाऊँगी क्योंकि ज़्यादा बड़ी पूड़ियाँ कोई पसंद नहीं करता, तो मैं ऐसे छोटी छोटी ही बना रही हूँ। तो जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है मैं बना रही हूँ। इधर प्रत्युष भी आ गए हैं, कह रहे हैं कि मम्मा मैं भी बनवा देता हूँ। वो चकले बना रहे हैं, टेढ़ी मेढ़ी पूड़ियाँ भी बेल लेंगे। तो ऐसे हमने एक एक करके सारी पूड़ियाँ बना ली थी और वो चकले बना रहे हैं कि कैसे बनाना है मैं बता रही हूँ। और मैं थोड़ा इसमें ऑयल में थोड़ा सा आटे का बाइट डाल के चेक कर रही हूँ। अभी ऑयल तो अच्छे से गर्म हो गया है। देखो कैसे बनाया, मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। टेढ़ा मेढ़ा बनाया है छोटा छोटा, तो मैं उसका भी चक, बेल लूँगी क्योंकि उनको ये पसंद है। बोल रहा है कि दो मैं बेलता हूँ, तो ऐसे ही बना रहा है छोटा छोटा। <laughs> मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को। तो यही है, बच्चों के साथ ही टाइम पास करना होता है, नहीं तो बच्चे ना हो तो और दिन बड़ा लगने लगेगा। तो ऐसे ही करती हूँ मैं अपना पूरे काम को। वैसे तो काम ही इतना रहता है कि टाइम नहीं मिलता, सुबह से शाम तक कुछ ना कुछ काम रहता ही है, तो धीरे धीरे वो भी करना होता है और अपना वीडियो भी शूट करना होता है, उसके लिए भी बहुत टाइम लगता है। कम से कम तीन चार घंटे आपको वीडियो शूट करने में निकल जाएगा। वीडियो बनाओ, उसको एडिट करो और अपलोड करो तो बहुत टाइम हो जाता है। कुछ गलतियाँ हो गई तो फिर वो भी पूरी वीडियो ख़राब हो जाती है। तो ऐसे ही है और ठीक है, थोड़ा लाइफ में बिज़ी रहना भी चाहिए, नहीं तो आप बिल्कुल खाली रहोगे तो फिर खाली इंसान सोचता रहता है कुछ ना कुछ। तो इंसान को व्यस्त रहना भी बहुत ज़रूरी है और अपना जो भी काम है उसको अच्छे तरीके से करना भी चाहिए। तो मैं सोची चलो हम तो सिंपल साधारण ही सेलिब्रेट कर रहे हैं, बट आप लोगों से शेयर कर दे रही हूँ क्योंकि आप लोग तो हमारे फैमिली हो तो कोई बात आप लोगों से छुपाना मुझे वो नहीं लगता। तो अपना ब्लॉग में मैं सब चीज़ें शेयर करती रहती हूँ जो भी है कि।
इसमें क्या वो करना है, जैसे भी है। तो यहाँ पे बन रही हमारी पूड़ियाँ बहुत अच्छी फूली फूली अच्छे से। तो आप लोग भी आइए और पूड़ी सब्ज़ी खाइए और Birthday celebrate करिए। तो I hope कि ये वीडियो मेरी आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। ये छोटा सा ब्लॉग आप लोग काफ़ी पसंद करेंगे। तो यहाँ पे हमने सारी पूड़ियाँ बना ली। अब मैं यहाँ पे थाली लगा रही हूँ और जा रहे हैं लंच करने। तो आप लोग भी आइए और लंच करिए। और इसी के साथ मैं अपने इस छोटे से ब्लॉग का पूर्ण विराम कर रही हूँ। तो अगर जो हमारा ये ब्लॉग आप लोगों को पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स में शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही, मिलूँगी अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय।